Hello dear parents, welcome back to my channel parenting and education. आज बहुत दिनों के बाद एक नई अपडेट आपके साथ शेयर कर रही हूँ। आरटीई जो थर्ड राउंड चल रहा है उसका एडमिशन स्टेटस क्या है, कितनी सीटें बाकी है, वो सारी जानकारी आपको आज की वीडियो में मिल जाएंगी। उससे पहले मेरी एक रिक्वेस्ट है कि अगर आप फर्स्ट टाइम चैनल को विजिट कर रहे हो और आपको ऐसे ही नए नए अपडेट जानने हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को आप हिट कर दीजिए। चलो तो वीडियो स्टार्ट करते हैं। इस साल की जो R T R T admission process है वो पहले ही बहुत डिलेट हुई है और अभी तो सितंबर महीने आना है, फिर भी एडमिशन जारी है। इस साल आर टी की टोटल थर्ड राउंड हुए है एडमिशन की, जो फर्स्ट राउंड हुए हैं, जो कंफर्म लिस्ट आए हैं, उसके बाद जो फर्स्ट waiting list आई है, उसके बाद सेकंड लिस्ट और अब जो थर्ड वेटिंग है। तो ये थर्ड वेटिंग है तो इसके क्या स्टेटस थे, अभी भी थर्ड वेटिंग में waiting list में कितनी सीटें बाकी है वो आज मैं आपको शेयर करूँगी। चलो तो सबसे पहले आपको जाना है स्टूडेंट पोर्टल पे। जैसे आप स्टूडेंट पोर्टल लॉगिन करते हो तो आपके सामने ऐसा कुछ डैशबोर्ड आएगा। इस डैशबोर्ड में टोटल नंबर ऑफ एप्लीकेशन दिए हैं, उनमें से कितने लोगों का सिलेक्शन हुआ है वो दिया है, उनमें से waiting list में कितने लोगों का नाम आया है, first waiting list, second waiting list और अब थर्ड waiting list. तो आप देख सकते हैं जो थर्ड waiting list है उसमें तीन हज़ार, साढ़े तीन हज़ार एडमिशन हुए हैं। मीन्स अभी भी बहुत सीटें बाकी है, क्योंकि बहत्तर हज़ार में से अभी भी बहुत कम सीट को बहुत कम लोगों का एडमिशन हुआ है तो और सीटें बाकी है। तो ये सीटें किन के लिए है कि सारे बच्चों के लिए waiting list है, ऐसा नहीं है। तो ये सारा जो ये नंबर, ये, ये जो, जो नंबर है वो थ्रू आउट द महाराष्ट्र है। महाराष्ट्र में भी हर डिस्ट्रिक्ट की, हर एक सिटी के एडमिशन प्रोसेस अलग अलग है। अगर मान लो एक, एक स्कूल है जिसका इंटेक कम है तो मे बी उसकी इंटेक सीट फुल हुई होंगी, लेकिन जो बड़ी बड़ी स्कूल है अभी भी उनकी सीट बाकी है तो वो एडमिशन उनके ही थ्रू होंगे। मीन जिस स्कूल में अगर सीटें बची है उस वो ही थर्ड राउंड में बच्चों का जो वेटिंग, वेटिंग बच्चों को वो सिलेक्शन करेंगे, ना कि सारे स्कूलों में। बहुत पेरेंट को मिसअंडरस्टैंडिंग होती है कि मैडम अभी तो इतनी सीट फुल हो गई है फिर भी हमको कॉल आएगा नहीं। अगर जिस स्कूल में सीटें बची है, मीन्स अगर स्कूल में वैकेंट सीट रही तो ही एडमिशन के लिए आपको एसएमएस आएगा, आपको एडमिशन के लिए कॉल आएगा। अगर किसी भी स्कूल की सीट फुल हो गई है तो पेरेंट्स को किसी प्रकार का भी एसएमएस या फिर मैसेज नहीं आएगा। तो ये तो जानकारी थी आज के लिए। ऐसे ही नए नए अपडेट्स जानने के लिए प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को हिट कर दीजिए। फिर मिलते हैं नए अपडेट के साथ। Bye, take care.